ब्याने से पहले उसकी पहले से तैयारी अच्छे से नहीं की थी, उसको कैल्शियम की पूर्ति नहीं करवाई थी, उसको विटामिन की पूर्ति नहीं करवाई थी, उसको मिनरल्स की पूर्ति नहीं करवाई थी। नमस्कार दोस्तों, मैं Dev Shekhawat फिर से हाजिर हो गया हूं आपके सामने एक नई और शानदार वीडियो लेके। मेरठ से हैं भूपेंद्र सिंह जी। मेरठ से उन्होंने सवाल किया है कि उनका पशु डिलीवरी कर चुका है और पंद्रह दिन के लगभग हो गए हैं, लेकिन पशु का जो मैला छटता है वो मैला नहीं छट रहा है, और जिसके कारण मैला नहीं छटने के कारण उनके जो दूध की जो कैपेसिटी है उनके पशु की वो प्रॉपर नहीं आ पा रही है। तो दोस्तों ये बड़ी विकट समस्या होती है। ये कई बार क्या होता है कि जब हमारे पशु जब डिलीवरी करता है ना, उस टाइम जैसे पशु अगर परेशानी में डिलीवरी करता है, काफी खींचातानी के बाद में डिलीवरी होती है, ब्याने से पहले उसकी पहले से तैयारी अच्छे से नहीं की थी, उसको कैल्शियम की पूर्ति नहीं करवाई थी, उसको विटामिन की पूर्ति नहीं करवाई थी, उसको मिनरल्स की पूर्ति नहीं करवाई थी, उन ये सारे कारण आगे चल के इन चीजों को पैदा करते हैं, जैसे जेर का ना गिराना, मैले का ना छटना, पशु का ठीक से ना ब्याना, यानी कि पशु का बच्चा ढंग से ना जनना, ये सारे कारण इसी वजह से बनते हैं। तो आज मैं भूपेंद्र सिंह जी का मैंने सवाल लिया है। भूपेंद्र सिंह जी, आज अगर आप हमको देख रहे हैं तो आपको भी नमस्कार है। और देखिए आपके जो सवाल हैं आज हमने ले लिए हैं, तो आप ये फार्मूला अपनाइए और निश्चित रूप से आपके पशु को बहुत शानदार तरीके से फायदा होगा। पांच दिन के अंदर अंदर पशु की छटाई चालू हो जाती है। छटाई चालू होने के बाद भी सामग्री आपको बंद नहीं करनी है, सामग्री को चालू रखना है आपको। ये नहीं है कि अब छटाई चालू हो गई है साहब उसका डिस्चार्ज आने लग गया है, नहीं, आपको बंद नहीं करना। जब तक वो सामग्री आपके पास है, जब तक आपके पास बची हुई है, आप कंप्लीट सामग्री को अपने गाय हो, भैंस हो या घोड़ी हो, उसको आप पूरी मात्रा में आप उसको खिलाइए। अब इससे होगा क्या, आपकी जो गोमाता है या आपकी जो भैंस है उसके अंदर एक तो छटाव पूरी तरीके से आएगा। और जैसा कि आप सभी मेरे पशुपालक भाई खूब अच्छी तरीके से अवगत हैं, जब तक पशु का छटाव अच्छे से नहीं होता तब तक दूध की नसें पूरी तरीके से खुल नहीं पाती हैं, पशु अपने पूरे दूध की क्षमता के ऊपर आ नहीं पाता है। और जैसे ही छटाव होगा वैसे ही जो इसके अंदर जो मैंने आपको कंटेंट बताए हैं, जो सामग्रियां मैंने बताई हैं, जो जड़ी बूटियां मैंने बताई हैं, ये जड़ी बूटियां इतनी पावरफुल हैं, इतनी पावरफुल हैं, उसके छटाव के साथ साथ में जो पशु की जो नसें हैं ना, दूध की नसें, उनको इतने अच्छे तरीके से खोल देंगी और दूध के प्रेशर को, उसकी जो दूध की जो पावस है उसको इतना बढ़ा देंगी कि आप आश्चर्यजनक रूप से अचंभित हो जाएंगे कि इससे पहले तो कभी भी इस पशु ने इतना दूध ही नहीं दिया और इतनी मतलब अच्छे से पावस कभी पहले आई नहीं। तो आप ये फार्मूला दे के देखिए। पशुपालक भाई देख रहे हैं, उनसे मैं विनती करूंगा कि जो मैं सामग्रियां बताता हूं ना, आप पंसारी से बोलिए कि वो, वो सामग्रियां उच्च क्वालिटी की दें, शुद्ध दें, क्योंकि शुद्ध आप लेके आएंगे तो बाकी का काम जो है ना, ये जो जड़ी बूटियां हैं वो अपने आप कर देती हैं, हमें टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। तो मेरे प्यारे पशुपालक भाइयों, आपको करना क्या है, मींजा खांड से आप सभी परिचित हैं, एक देसी खांड आती है, और उस देसी खांड को आपको लेना है लगभग चार किलो। चार किलो देसी खांड लेकर के और उसके अंदर मैं आपको चार सामग्रियां और बता रहा हूं, वह सामग्रियां आपको उसके अंदर कूट पीस करके मिला लेनी है। वह सामग्रियां क्या क्या है? बेलगिरी, बेलगिरी ले लीजिए, मुलेठी, सफेद जीरा और अश्वगंधा, ये चार आइटम आप ले लीजिए। और इन सब की मात्रा जो है वो आपको बराबर रखनी है। मात्रा कितनी होगी? ये आपकी मात्रा होगी ढाई ढाई सौ ग्राम सभी की मात्रा। बेलगिरी, मुलेठी, सफेद जीरा, अश्वगंधा। फिर से मैं कह रहा हूं कि जड़ी बूटियां बिल्कुल शुद्ध लेनी है। इनको पीस करके आप अपना जो मींजा खांड यानी कि देसी जो खांड आती है उसके अंदर मिक्स कर लीजिए और मिक्स करके उसको एक जार के अंदर बंद करके रख लीजिए। अब आपको दूसरा एक आइटम और लेना है। वह आइटम क्या होगा? वह आइटम है आपका गुलाब का गुलकंद। मार्केट में काफी आसानी से मिल जाता है, सभी जगह मिल जाता है, लेकिन यहाँ भी आपको एक सावधानी जरूर रखनी है। गुलाब का गुलकंद आपको अच्छी क्वालिटी का लेना है। अभी तक आपने अगर ये वीडियो यहाँ तक देखी है तो मुझे लगता है वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लग रही है और आप यहाँ तक आए तो नीचे जाके सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में ही है ना लाइक वाले बटन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। हमें बड़ा आनंद आएगा जब आप उसको लाइक करेंगे। तो मैंने जो सामग्रियां मिला करके एक पाउडर तैयार करवाया था देसी कोरी खांड के साथ में, उसमें से आपको 250 ग्राम सुबह, साथ में ही जो गुलकंद लिया था आपने गुलाब का 150 ग्राम गुलकंद, उसके अंदर मिश्रण करके आप अपने पशु को खिलाइए। पशु बड़े चाव से खाता है, खाने की कोई परेशानी नहीं है यहाँ पे पशु को। पशु को ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और जब आप एक बार जब उसको खिला देंगे और दोबारा जब लेके जाएंगे ना, आपको पशु दूर से ही देख करके लालायित हो जाएगा खाने के लिए। तो आपको 250 ग्राम सुबह, 250 ग्राम शाम को, 150 ग्राम गुलकंद सुबह, 150 ग्राम गुलकंद शाम को। अच्छी तरीके से समझ गए होंगे आप, मुझे लगता है। आपको ये सामग्री आपको देनी है। लगभग आपकी पांच दिन तक ये सामग्री चलेगी। और यहाँ पे एक डाउट और मैं आपको क्लियर कर देता हूं, बहुत से पशुपालकों के दिमाग में ये एक बात आएगी कि गुलकंद तो साहब ठंडा होता है, वह छटाई कैसे करेगा। तो इस बात को आप निश्चित तौर के ऊपर दिमाग से निकाल दीजिए, आपके दिमाग में ये चीज आनी ही नहीं चाहिए। आप एक बार इस फार्मूले को यूज कीजिए, क्योंकि हमने बहुत से बहुत से पशुओं के ऊपर ये फार्मूला आजमाया है, जो कि 100% इसके अंदर मैं 90% आपको नहीं कह रहा, 100% ये कारगर साबित हुआ है और आपके भी पशु के लिए कारगर ही साबित होगा। चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, आप अपने पशु के छटाव के लिए इन दोनों आइटम को दीजिए। तो दोस्तों, आपकी अगर कोई भी जैसे और दूसरी जो भी जैसे रिक्वायरमेंट रहती हैं वीडियो से संबंधित की, आपके जो सवाल रहते हैं, जैसे अभी इन्होंने भूपेंद्र जी ने जैसे पूछा था और हमने ये सवाल बताए, आप भी अपने सवाल पूछ सकते हैं।
लेकिन कहाँ पे? कमेंट बॉक्स में लिख के पूछें। व्हाट्सएप का प्रयोग कम से कम करें, कमेंट बॉक्स जो यूट्यूब का जो कमेंट बॉक्स है उसमें लिखें, ताकि आप भाइयों के भी कुछ सवाल हों तो आपको भी पता चले, हमें भी पता चले और हम उनका जल्दी से जल्दी आपको जवाब दें। तो ठीक है दोस्तों, हमारी देखिए ये प्लेलिस्ट है, आप इस प्लेलिस्ट को देखिएगा, साथ में ये नीचे वाली प्लेलिस्ट भी है, इन दोनों प्लेलिस्ट को देखिएगा, आपको इनसे बहुत ही फायदा मिलेगा। और ये जो सब्सक्राइब का बटन है ना, ये सब्सक्राइब का जो आपको दिखाई दे रहा है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो।